ये LuckysFirstLove का थर्ड पार्ट है, सो लेट्स स्टार्ट इट। दूसरी तरफ सिया के और साउसी गेम खेल रहे थे और साउसी पूछता है, सिंगविन यहाँ पूरी रात क्यों रही थी? सिया के बोलता है, तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है। वो बोलता है, सुनान मुझे सब बोलते हैं। सिया के पूछता है, तुम मुझसे मिले थे? वो बोलता है, वो मुझे पिज्जा खिलाने ले गए थे, जहाँ उसने सुनान को बोला था हम जल्दी नीना के घर चले जाएंगे क्योंकि उसके डैड मेरे मॉम से शादी करना चाहते हैं। और ये सुनकर सुनान को बुरा लगता है। वो बोलता है, सुनान ने बोला है वो मुझे हर थर्सडे पिज्जा खिलाने ले जाएंगे, लेकिन मेरे मॉम को मत बताना। लेकिन मुझे लगा वो थोड़े दुखी है। सिया के बोलता है, शायद उसे नीना के डैड पसंद नहीं है। वो बोलता है, मुझे भी पसंद नहीं है। सिंगविन डॉक्टर दिखाती है और डॉक्टर उसे दो हफ्ते रेस्ट करने के लिए बोलता है। सिंगविन बोलती है, मैं रेस्ट नहीं कर सकती, मैंने बॉस को प्रॉमिस किया है कि मैं तीन महीने तक कोई भी छुट्टी नहीं लूंगी। सेनकिन बोलती है, अगर तुम लंगड़ा हो गए तो सुनान की मॉम तुम्हें एक्सेप्ट नहीं करेंगी। सिंगविन बोलती है, तुम्हें कैसे पता कि उसका नाम सुनान है? वो बोलती है, सियाके ने मुझे बताया। फिर वो उसे घर छोड़ देती है। सिंगविन बोलती है, आप बॉस की तरह ही बहुत अच्छे हो। और वो बोलती है, जो तुम देखती हो वो हमेशा सच नहीं होता, और चली जाती है। फिर वो घर चली जाती है और सियाकी उसे बोलता है, चाहे तुम दोनों के बीच में जो भी चल रहा है तुम्हें साउसी का ख्याल रखना पड़ेगा। वो बोलती है, मैं उसे और सुनान से मिलने नहीं दूंगी। सियाके बोलता है, क्या तुम उसे छोड़ पाओगी? वो बोलती है, साउसी को कार में उठा दो, और वो उसे ले जाता है। दूसरे दिन जुई उसे काम के समय मैसेज करती है, तुम्हें चोट कैसे लगी? क्या बॉस तुम्हारे डेट के बीच में आए थे? वो रात की बात सोचकर एम्बेरस फील करती है और गलती से ऑफिस चैट खोल लेती है। वो उसमें लिखती है, बॉस का एक गर्लफ्रेंड और एक नाजायज बेटा है, और भेज देती है। फिर सभी उसके तरफ देखने लगते हैं और सियाके लिखता है, मुझे नहीं पता था मैं ऐसा हूँ। इसीलिए वो जल्दी से सियाके के पास जाकर सॉरी बोलती है और सियाके उसका हालत देखकर उसे घर जाने बोलता है। सिंगविन बोलती है, मैं नहीं जाऊंगी, मुझे पता है मैंने गलती किया है, लेकिन मैंने इतने साल आपके साथ काम किया है, कम से कम उसकी वजह से मुझे माफ कर दीजिए, और वैसे भी मुझे आपकी फैमिली के बारे में नहीं पता। और सियाके उसे सच बोलने लगता है, लेकिन वो बोलते हैं मुझे नहीं जानना। तभी एमी आकर बोलती है, आपको मीटिंग के लिए जाना है, और वो चला जाता है। सिंगविन देखती है उसने उसका लैपटॉप नहीं लिया, इसलिए वो जल्दी से उसे लैपटॉप देने जाती है और सियाके सिंगविन को फोन करता है। जुई बोलती है, वो आपका लैपटॉप लेकर नीचे गया है, इसलिए सियाके इंतजार करता है। सिंगविन उसे लैपटॉप देती है और सियाके बोलता है, मैं मीटिंग के लिए टेनिस कोर्ट जा रही हूँ, मुझे इसकी जरूरत नहीं है, क्या तुम मेरे साथ आना चाहोगी? वो बोलती है, नहीं मैं आपको परेशान करूंगी। सियाके बोलता है, फिर तुम घर चली जाओ और रोज काम के बाद मुझे वीडियो कॉल में सब बता देना और रोज अपनी चोट का फोटो भेजना, चोट की वजह से ज्यादा दिन छुट्टी मत लेना। वो बोलते हैं, मैं जल्दी चली आऊंगी, और सियाके चला जाता है। सिंगविन खुश होकर अंदर जाती है और उसकी दोस्त आकर बोलती है, बॉस ने तुम्हारा सामान तुम्हें वापस देने बोला है, तुम्हें काम से निकाल दिया, तुम खुश कैसे हो सकती हो? सिंगविन बोलती है, नहीं, उन्होंने मुझे घर से काम करने के लिए बोला है। उसके दोस्त बोलते हैं, फिर अच्छा है, हमने ऑफिस outing के लिए जगह ठीक कर लिया है, तुम जल्दी से ठीक हो जाओ और सुनान को भी साथ में लाना। सिंगविन बोलती है, ठीक नहीं है।
जुई बोलती है, प्रॉब्लम क्या है, तुम तो उसके घर जाकर रही हो। सिंगविन बोलते हैं, अगर मैं उसके घर जाकर रहती तो मुझे बॉस के सीक्रेट के बारे में कैसे पता चलता? वो पूछते तो तुम बॉस के घर रही थी? सिंगविन कुछ भी नहीं बताना चाहती थी, इसलिए वो बहाना मारकर चली जाती है। घर में उसकी मॉम पूछती है, तुम कल रात कहाँ रही थी? वो बोलती है, ज्यादा मत सोचिए, सुनान अपने पेरेंट्स के साथ रहता है। उसकी मॉम बोलती है, तो तुम उसके पेरेंट्स के साथ रही थी? वो बोलती है, वैसा ही कुछ। उसकी मॉम बोलती है, उन्हें जरूर बहुत परेशानी हुआ है। सिंगविन बोलती है, ये सब आपकी वजह से हुआ है, आप बिना बताए घूमने चली गई। उसकी मॉम बोलती है, ये सब तुम्हारी गलती है, तुमने चाबी कैसे खो दिया और तुम्हें चोट कैसे लगा? वो बोलती है, मुझे ज्यादा नहीं लगा और मुझे ओवर टाइम करनी है। उसकी मॉम बोलती है, तुम्हारे डैड कल जल्दी चले जाएंगे, इसलिए तुम्हें ऑफिस टैक्सी में जाना पड़ेगा। वो बोलती है, मैं कल ऑफिस नहीं जाऊंगी। उसकी मॉम बोलती है, अच्छा है, मैं तुम्हें दो हफ्ते के लिए छुट्टी लेने बोलने वाली थी। वो बोलती है, बॉस ने मुझे घर से काम करने के लिए बोला है। उसकी मॉम बोलती है, तुम्हारे बॉस अच्छे हैं। सिंगविन धीरे से बोलती है, वो ये सब अपने गिल्ट के लिए कर रहे हैं। फिर वो बोलते हैं, मैं अब काम करूंगा और आपको सोने जाना चाहिए, इसलिए उसकी मॉम चली जाती है। दूसरे दिन वो काम कर कर सियाके को वो भेज देता है। सियाके वो देखता है, फिर सियाके वीडियो कॉल कर कर उससे काम कराता है और वो सोचती है, उन्होंने मुझे वीडियो कॉल पे भी तीन घंटे काम कराया, अच्छा है कि मैं अभी भी जिंदा हूँ। सियाके उसे ठीक से करने बोलता है। वो बोलते हैं, आपको जरूर और भी काम होगा, मैं ठीक करने के बाद फिर से कॉल करती हूँ। सियाके बोलते हैं, नहीं, तुम कॉल कट करने के बाद सो जाओगी। वो बोलते हैं, अब तो डिनर का समय है, आपको जरूर भूख लगा होगा। सियाके बोलते हैं, तुम्हारी वजह से मेरा पेट भर गया। वो बोलते हैं, फिर मैं मेरे पेरेंट्स को पहले खाने बोल देती हूँ। तभी वो सोती है कि सुनान आया है, इसी वजह से जल्दी से उठने के समय वो गिर जाती है और उसका फोन भी गिर जाता है। उसकी मॉम आकर बोलती है, सुनान आया है, जल्दी से अच्छे कपड़े पहनकर बाहर आओ। वो पूछती है, वो यहाँ क्यों आया है? उसकी मॉम बोलती है, तुम उसके घर जाकर रही थी, इसलिए मैंने थैंक्स बोलने के लिए उसे डिनर के लिए बुलाया है। वो बोलते हैं, आपने मुझे क्यों नहीं बताया? उसकी मॉम बोलती है, मैंने दोपहर में तुम्हारे डोर पे नॉक करके बताया था, तुमने भी बोला था हाँ। वो बोलते हैं, तब मैं मेरे बॉस के साथ मीटिंग पे थी। उसकी मॉम बोलती है, मैं नहीं जानती थी, अब जल्दी से कपड़े पहनकर बाहर चलो। बाहर जाकर उसकी मॉम सुनान से बात करने लगती है। तभी उसके डैड आते हैं, लेकिन वो उससे बात नहीं करते और सिंगविन भी आती है। सुनान पूछता है, क्या तुम्हारा पैर ठीक है? वो बोलती है, ठीक है। उसके डैड गुस्से में बोलते हैं, कैसे ठीक है, तुम्हें बहुत ज्यादा चोट लगी है। वो बोलती है, इसमें सुनान की गलती नहीं है। उसके डैड बोलते हैं, कल तुम उसके साथ थी, वहां से आने के बाद तुम्हारा ऐसा हाल हुआ, तो ये किसकी गलती है? उसकी मॉम बोलती है, बस हमने सुनान को डिनर के लिए बुलाया है, आप इस सब के बारे में क्यों पूछ रहे हैं? इसमें सारी गलती सिंगविन की है। मैंने पूछा था क्या हुआ है, लेकिन उसने कुछ भी नहीं बताया। सिंगविन सच बोलने जा रही थी, लेकिन सुनान बोलता है, मैंने उसका ख्याल नहीं रखा, मुझे माफ कर दीजिए। उसके डैड पूछते हैं, उसे चोट कैसे लगा? सुनान बोलते हैं, रॉक क्लाइंबिंग करते हुए। उसकी मॉम बोलती है, अच्छा है, वो वैसे भी ज्यादा बाहर नहीं जाती, लेकिन दूसरी बार ख्याल रखना। सुनान बोलता है, मैं जरूर ख्याल रखूंगा। उसकी मॉम उसके डैड को बोलती है, वो बिल्कुल भी बाहर नहीं जाती, वो कैसे हेल्दी रहेगी? अब कोई उसे बाहर ले जा रहा है तो ये अच्छी बात है। उसके डैड बोलते हैं, ठीक है, लेकिन हमसे पूछ कर ले जाना। फिर वो लोग डिनर करते हैं। दूसरी तरफ सिया के भी खाते हुए फोन में उनकी बात सुन रहा था। वो सुनान को अपने कमरे में ले जाती है और सुनान बोलता है, तुम बहुत अच्छी ड्राइंग करती हो। सिंगन बोलती है, क्या तुम्हें कुछ नहीं पूछना?
सुनान बोलता है, कल के बारे में मुझे लगता है तुम तुम्हारे पेरेंट्स को परेशान नहीं करना चाहती थी, इसलिए उन्हें कुछ नहीं बताया। वो बोलते हैं, मैंने तुम्हें फोन और मैसेज भी किया था। सुनान बोलता है, मैंने देखा था, क्या तुम इसकी बात कर रही थी? वो बोलती है, मैं अपने बॉस से मिलने जा रही थी और रास्ते में ह्यूमन ट्रैफिकर्स ने मुझे पकड़ लिया और मेरा बैग भी चोरी कर लिया। सुनान बोलता है, सॉरी, मुझे तुम्हें ले जाना चाहिए था। वो बोलती है, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, तुम नहीं जानना चाहते मैं कल रात कहाँ रही थी। सुनान बोलता है, ये सब तुम्हारी बॉस की गलती है, उसने जरूर तुम्हें अकेला नहीं छोड़ दिया था। वो बोलते हैं, लेकिन वो एक लड़का है और हमारे बीच कुछ नहीं हुआ है। सुनान बोलते हैं, तुम्हें लगता है मैं तुम्हें गलत समझूंगा? अगर तुम तुम्हारी बॉस के साथ होती तो डेट पर नहीं आती। अब लेट हो गया है, मुझे जाना चाहिए। और सुनान चला जाता है। फिर वो अपना फोन उठाती है और देखती है सिया के अभी भी है, इसलिए वो डर जाती है। वो पूछती है, आप अभी भी क्यों है? सिया के बोलता है, मैं तुम्हारे लिए इंतजार कर रहा था। वो बोलती है, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आपको इतनी देर इंतजार कराया, आप बोर नहीं हुए? सिया के बोलता है, नहीं, मैं खाते हुए तुम लोगों की बात सुन रहा था। वो बोलती है, आप कैसे हमारी बात सुन सकते हैं? सिया के बोलता है, तुमने भी तो मेरे बारे में गॉसिप किया था, मैंने नहीं सोचा था कि तुम्हारा boyfriend सोचता है कि कोई भी लड़का तुम पे इंटरेस्टेड नहीं होगा। वो बोलते हैं, हम दोनों एक दूसरे पर भरोसा करते हैं और इसे ही सच्चा प्यार कहते हैं। अगर आप ये मेरे boyfriend से सीखते तो सेनकेन हमें गलत नहीं समझती। सिया के बोलते हैं, मैं तुम्हारी तरह बेवकूफ़ नहीं हूँ जो उससे सीखूंगा। वो बोलते हैं, आप पहले अच्छे से सोचिए, मैं काम करने के बाद ईमेल कर दूंगी। और वो फोन कट कर देती है। उस दिन बाद सिंगविन प्लास्टर खुलाने के लिए हॉस्पिटल आती है और सुनान उसे लेने आता है। सुनान बोलता है, तुम्हें और कुछ दिन रेस्ट करना चाहिए था। सिंगविन बोलती है, मैंने बहुत दिन रेस्ट कर लिया और घर पे बैठ के बॉस से मीटिंग करने से अच्छा मैं ऑफिस जाऊंगी। सुनान बोलता है, वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखता है, काश मैं उससे मिल पाता। सिंगविन बोलती है, वो बहुत गुस्सा करते हैं लेकिन हम लोग उनसे बहुत कुछ सीखते हैं। फिर वो लोग कार में उठकर जाने लगते हैं और रास्ते में जैम की वजह से रुकते हैं। सुनान सेनकेन की केक शॉप को देखने लगता है और सिंगविन पूछती है, क्या तुम्हें केक खरीदना है? सुनान बोलता है, नहीं। तभी सुनान सेनकेन को एक आदमी के साथ कार में उठते हुए देखता है और सोचता है वो उसका boyfriend है, इसलिए वो जल्दी से उनका पीछा करने लगता है। लेकिन ट्रैफिक लाइट की वजह से उसे जल्दी से गाड़ी रोकना पड़ता है और गाड़ी पे लगकर सिंगविन का ब्रेसलेट टूट जाता है। सिंगविन उसे सॉरी बोलती है और सुनान गुस्से में बोलता है, चलो शादी कर ले। फिर वो उसे घर छोड़ देता है और बोलता है, मैंने तुम्हें अभी प्रपोज किया, तुम जरूर डर गई थी। सिंगविन बोलते है, इस ब्रेसलेट का प्राइस कितना है, मुझे ये पे करना है। सुनान बोलता है, क्या तुम मुझे रिफ्यूज कर रही हो? सिंगविन बोलती है, नहीं, मैंने इतनी जल्दी शादी करने की बात नहीं सोची थी। सुनान बोलता है, अगर तुम मुझसे शादी नहीं करोगी तब भी तुम्हें इसकी वजह से पैसे नहीं देना पड़ेगा। सिंगविन बोलती है, मैं वो नहीं बोलना चाहती थी। सुनान बोलता है, मैं अभी बहुत प्रेशर में था इसलिए तुम्हें प्रपोज कर दिया, तुम वो बात भूल जाओ। फिर वो उसे जल्दी से घर जाने बोलता है और वो घर चली जाती है। दूसरे दिन सिंगविन अपनी कजन को बोलती है, सुनान ने मुझे प्रपोज किया है। वो बोलती है, तुम कब शादी कर रही हो? सिंगविन बोलती है, मैंने अभी तक हाँ नहीं बोला है। वो बोलती है, तुम्हें जल्दी शादी कर लेना चाहिए। सिंगविन उसे चुप करने बोलती है। फिर वो उसकी कजन की शादी के लिए ड्रेस ट्राई करती है और वो सिंगविन के फोन से सिंगविन का फोटो लेकर सुनान को भेज देता है। सिंगविन रोकने की कोशिश करती है लेकिन नहीं रोक पाती।
दूसरी तरफ सिया के इन्वेस्टर के साथ मीटिंग कर रहा था और वो लोग उसे सिंगविन को हटाकर किसी अच्छे को प्रोजेक्ट इंचार्ज बनाने के लिए बोलते हैं। सिया के बोलते हैं, मुझे उस पर भरोसा है, वो जरूर अच्छा करेगा। तभी सिंगविन का मैसेज आता है जो उसके कजन ने गलती से कर दिया था, इसलिए वो बोलता है मैं कुछ भी चेंज नहीं करूंगा और जल्दी से वहां से चला जाता है। सिंगविन खाने के लिए जाती है और जुई उसे फोन करके बोलती है, जल्दी वापस आओ, बॉस वापस आ रहे हैं। सिंगविन बोलती है, वो तो मीटिंग के लिए गए हैं, क्या उन्होंने फिर से क्लाइंट के साथ झगड़ा किया? और तभी सिया के आकर बोलता है, तुम मुझे सबसे अच्छी जानती हो। और सिंगविन को झटका लगता है। वो बोलते हैं, मुझे पता है लंच टाइम खत्म हो गया है, मैं काम करने जाती हूँ। सिया के पूछता है, तुम सुबह कहाँ थी? वो बोलती है, मैं गेम के लिए इंस्पिरेशन ढूंढ रही थी, अब मुझे वापस जाना चाहिए। और सिया के उसे खाना खत्म करने के लिए बोलता है, इसलिए वो खाना खाने लगती है। सिया के पूछता है, रिलेशनशिप में सबसे खराब क्या है? वो बोलती है ब्रेकअप। सिया के बोलता है नहीं मैरिज। वो बोलती है उसका मतलब तो हैप्पी एंडिंग है। सिया के बोलते है उसका मतलब गेम एंड भी है। सिया के उसे उसका मैसेज दिखाता है और पूछता है, तुमने इस वजह से छुट्टी लिया था? सिंह विन एम्बेरस होकर बोलती है, ये मेरे कजन ने गलती से भेज दिया क्योंकि आपका नंबर सबसे ऊपर था, मुझे छुट्टी नहीं करना चाहिए था। सिया के बोलता है, क्या तुमने शादी करने के बाद सोच ली? वो बोलते हैं, मैंने अभी तक हाँ नहीं बोला। सिया के बोलते हैं, तो सुना ने तुम्हें प्रपोज किया है। ये सुनकर वो झटका खाती है और गलती से उसके ऊपर थूक देती है। इसलिए सिया के उसे मॉल ले जाता है उसके पैसों से कपड़े खरीदने के लिए। सिंगविन उसे थोड़ा सस्ता कपड़े खरीदने के लिए बोलती है, लेकिन सिया के नहीं सुनता और सिंगविन को कपड़े के लिए पैसा देना पड़ता है। फिर सिया के उसे बोलता है, घर जाते हुए एक गंदा सूट लॉन्ड्री में दे देना। और सिंगविन बोलती है, इसकी वजह से मेरा दो महीने का सैलरी चला गया। सिया के बोलता है, जुई तुम्हें मेरे बारे में बहुत कुछ बताती है, उसने ये नहीं बताया कि एक गेम प्लानर को कितना मिलता है। और सिंगविन खुश होकर बोलती है, सब मेरी गलती थी, ये सूट मैं आपको सॉरी बोलने के लिए दे रही हूँ। फिर वो लोग जाने लगते हैं और सिंगविन स्विमिंग सूट देखकर बोलती है, वो लोग मुझ पर हंसते हैं कि मेरे पास नया स्विमिंग सूट नहीं है, मुझे एक लेना चाहिए। सिया के उसे बोलता है, तुम कब से दूसरों की बात सुनने लगी हो? वो बोलती है, अगर सुना ने outing में उनकी बात सुन ली तो वो मेरे बारे में क्या सोचेगा? सिया के पूछता है, सुनान भी आ रहा है? वो बोलती है, सब लोग अपने पार्टनर को ले जा सकते हैं। सिया के बोलता है, लेकिन तुमने तो उसे रिफ्यूज किया था। सिंगविन बोलते हैं, इसीलिए मैं सब कुछ ठीक करने के लिए उसे बुला रही हूँ। वो सिया के से पूछता है, ये कैसा लग रहा है? सिया के गुस्से में बोलता है, मैं तुम्हें शॉपिंग करने के लिए सैलरी नहीं देता, और चला जाता है। घर में उसकी मॉम outing के लिए उसे खाना पैक कर देती है। वो पूछती है, मैं तो होटल जा रही हूँ, इसका क्या करूँगी? उसकी मॉम बोलती है, जब तुम बोर होगी तब रास्ते में खा लेना। और एक दूसरे को खाना खिलाने से रिश्ता अच्छा होता है। और उसके डैड भी उसके मॉम को खाना खिलाते हैं। फिर वो कपड़े पैक करके सो जाती है। सुबह एमी उसे फोन कर कर बोलती है, सभी को एक साथ बस में आना पड़ेगा, इसलिए वो सुनान को सॉरी बोलकर अकेले आने बोलती है। सुनान बोलता है, ये अजीब है। फिर बस आता है, इसीलिए वो जल्दी से चली जाती है। बस में उसकी दोस्त बोलती है, सिर्फ बॉस का पास वाला सीट ही खाली है, इसलिए वो वहाँ बैठने जाती है।
और गलती से सियाके के ऊपर गिर जाती है। वो पूछती है, आपने पैसा खर्च करके बस क्यों बुक किया? हम अपने आप चले जाते। और सियाके बोलता है, तुम मुझे सिखाओ कि पैसे कैसे खर्च करने हैं। इसलिए वो चुप कर जाती है। फिर वो सो जाती है। सपने में खुद को सुनान के साथ देखती है, जहाँ सियाके आकर पूछता है, तुमने काम खत्म किया? और वो उसे पानी में गिरा देता है और उसका सपना टूट जाता है। उठ के वो देखती है कि वो सियाके के कंधे पे सो रही थी, इसलिए वो जल्दी से उसका कपड़ा साफ करने लगती है, क्योंकि अगर उसे कपड़े खराब होने की वजह से पैसा देना होगा तो उसके पास इस महीने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। फिर वो ध्यान हटाने के लिए खाने के बारे में सोचती है और देखती है कि सियाके ने उसका खाना खा लिया। वो बोलती है, ये मेरा खाना था। सियाके बोलता है, इसीलिए इतना खराब है। और सिंगविन को गुस्सा आता है, लेकिन वो बोलती है, सॉरी, आपका ऐसा खाना खाना पड़ा। दूसरी तरफ सेनकेन को दिखाती है जो अपनी क्लाइंट के साथ बात कर रही थी और वो उससे बदतमीजी करता है, इसलिए वो गुस्से में उसके ऊपर केक लगाकर चली जाती है। वो लोग भी उसी जगह आए थे और सुनान फोन कर कर बोल देता है कि उसे आने में लेट होगा। जुई उससे सुनान के बारे में पूछती है। वो बोलती है कि उसे आने में लेट होगा। जुई बोलती है, बॉस ने हमें बस में आने क्यों बोला और उन्होंने दो बस क्यों नहीं बुक किया? उनके पास तो बहुत पैसा है। तभी सिंगविन सेनकेन को देखती है। सेनकेन पूछती है, तुम्हारा पैर कैसा है? वो बोलती है, अच्छा है, हम लोग यहाँ घूमने आए हैं। सेनकेन बोलते हैं, तभी सिया के भी आया होगा। तभी सिया के आता है और सेनकेन उसके साथ गर्लफ्रेंड की तरह बिहेव करने लगती है, इसलिए सब उन्हें देखने लगते हैं और सिया के शर्माने लगता है। सिया के एमी को सबको रूम में ले जाने बोलता है। एमी बोलती है, रूम रेडी होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक हम आसपास घूम सकते हैं। सेनकेन बोलते हैं, यहाँ पास में बहुत सुंदर जगह है, हम वहाँ घूम सकते हैं। सिमन बोलती है, मेरा boyfriend अभी भी नहीं आया है, इसलिए मुझे रुकना पड़ेगा। सिया के बोलता है, अगर तुम नहीं गए तो मैं तुम्हारा बोनस काट लूंगा, इसलिए उसे जाना पड़ता है। जाते हुए सिया के सेनकेन को चुपके से पूछता है, तुम कब ये सब बंद करोगी? सेनकेन बोलते है, अब तुम बहुत बोरिंग हो गई हो। If you like this video, please like and subscribe.